आधनिये दर्शक्विन, पुर्षत्तम मास माहत्मय को प्रवचन स्रिंखला मां यारुषब मां हर्दिक स्वागत एबं अविभाधन। आमिले अध्या बार मां पुर्षत्तम मास को उपाशना गरी पान्डव हरुकोर राजा दिड़ धन्वा को मनोरत सिद्ध भई को विभेचन गरेका थियों। आज जुन हीजो आमिले प्रस्तुत गरेका थियों। आज अध्या 13 को कथा शार प्रस्तुत गरदै छों। आउनोस येरों येस अध्याय मां के करता विशय बहत्तु रहेगा छन। नईमी सारने छेत्रमा सुतनामा पौराणिक समक्षर इसी हरली प्रस्ण गरे। गुरुदेव तपाइले राजा दिड़ धन्वाले पुर्षत्तम मास को उपाशना गरेर। धन, संपत्ति तथा असल संतान प्राप्त गरी येस जीवन सुख सान्ती रा आनन्द पाएगा। रो मरे पसी पनी मुक्ती प्राप्त गरेका थे भनेर जुन कुरा गर्नो भयो। आमी तेसे बारे थव जान्न चाहां चौं। ती दिरधन्वा नामगरेका राजा को थिये रा उनले कईले पुर्षतम्मास को उपाशना गरेका थिये। येस बारे पनी प्रश्ट पारे दिनु भय आमी आरारी होने थियों। उनियरको कुरा सुने रा खुशी भय का सुता नामा पौराणेकले अगे बद्री नारायन रा नारज्जी का बीजमा जुन संबाद भय का थिये तिने ही मिशे लियाये रा सुनावना लागे। धिरेई बर्श अगी को कुरा हो कुने समय मा हईय हय नामक देश्मा धीर बीर र पराक्रमी चित्रधर्मा नामका राज्या थिये। उनका धिरधन्य नामका बाबु जस्ति पराक्रमी र धार्मीक प्रकृतिका छुरा थिये। उनी जती ग्यानी थिये तेती ने सुशिल र बिनेशिल पनी थिये। गुरकुलमा बसे र छवटे अंग सइद बेदा ध्यायन करी दरभार्मा आये। उनको आगाउन पसी बाबु चित्रधर्मा राज्य को भार उनका ही काल मा दिये र कुने आश्रम मा बसी भगवान को आरदाना गरने बिचार गरदय बने। बाबु दिडधन्य मा जती ने संपन्न भयपनी एक फटक जानाई परने हुँँछ। तेसाईले सक्ति छंदेई मिर्त्यु सुधार्ने काम गरनो परछा, मानिसलाई मिर्त्यु बंदा ठूलो डर अरको हुँँण। किने कि तेहां जीवन भरको इसाब किताब बुजावनु परने हुँँछ। इसो तो मिर्त्यु संप्जी बस ने कुरा वेड ब्यवास्ता गर्णो परने कुरा वो। एक पटक व्यासका शीष्य दास ले गुरु व्यास्षित आपनो मिर्त्यु बारे सोदे का थी। 22 ले यो 400 दिने विशे होई ना भनेर सके सम्म सम्झाऊने प्रयाश गरे तर ज्यादे जिद्धी गरे काले सोधने एमराज समख्य गए एमराज ले मिर्थुदेवला सोधे उनले पने थाहन पायरा ब्रह्मदेव समख्य गए ब्रह्मदेवले जती ब्यला ती मिहरू चार जना आउने छाओ तेसे इस दिना मिर्थुदे होंचा भने रहलेखी दिये को थियें आजा आयो अईले ने ती मिर्थुदे होंचा भने नभन ती दास को ततकाले मिर्थी भयो तेसलिए मृत्यु बारे चासु राख्या धा धा सकु तेस्टोonsider भिगत भयो यहा आं। तेसलिए येस बारेमा चासु राक्नो राम्रोव हो हीन। तथा अपि मृत्यू हुझ्टे नहीं भायकाले सुधार ने काम्मेने गर्णू परछा। तेसेली तपस्या गर्न जंगलतिर जाने विचार गरेको छो। धुर्ब, अम्मरेश, सरियाती, एयाती, सिवी, रंती देव, ससविंदु, भगीरत, भिश्म, विधूर, दुश्यंत, भरत, प्रिथु, उतानपाद, प्रलाद, विविशन आधी, ठुला ठुला राजा हरुल समय में एस्तरप ध्यान दिये काले मुक्ति पाये का थिये। शरेर अस्तिर भएपनी एसमा थीरता पाप्तागर्न सक्ने सक्ति छो। येसो तो मुक्ति शरेले चाहिने होई ना, किनेकि ये जड़ छ। मुक्ति आत्माले पनी चाहिने होई ना, किनेकि वो मुक्त नाई मनलायो तथा आपी तेशकोपनी आधार सरेदनाई भायकाले येसाई मार्फद मनलाय मुक्त गरावन चाहांचु। येती भने र चित्रधर्मा तपसे गर्ना हेडे येता देड़ धन्वाले आपने जस्तोशील सबाब भई की विधर्ब देशकी राजकुमारी गुण सुन्दरी संग विवा गरे। जस बाटा उनका चारवाई छोरा र एक बईनी छोरी भईन उनको पईत्रिक संपतित येसाई पनी छादे थियो उन्ही आफाईनी पनी जोडे विश्तारे उन्ही येती बड़ी धनी भई की स्वई धन्नाई चिन्ता को काड़ा बने। धन्ता कमाये तर सुरक्रित कसरी गर्ने वला कते अरुले ने खाई दिने पो हुनकी बने जाता चिन्ता गर्दा गर्दै उनको रात को निंद्राबने हरायो दिन को भोगपने हराम थाले। संपती कमाउन नरामर होई ना कमाउनु पर्छा तरात्यसलाई सदोपवय गर्नपनी जाननु पर्छा धन्जमा गर्नका लागी होई ना लगानी गर्नका लागी हो। निती शास्त्र भन्च निती पुर्वक धन कमाउनु पर्छा रा कमाई को तेतीस प्रतिसत दान गर्नु पर्छा। तिया ही थेतिस प्रतिसत पनी पुणाहां कममानी, थेतिस थेतिस प्रतिसत को दरले शीक्षार्ट चित्रामा, स्वास्त्यको चित्रामा रोच्व नो फैगी। हुष्णी शीक्र्ति नाति कमाउन नुको अर्थ रहन्य। भगबान विष्णुपनि लक्षमिलाई प्राप्त गरे पची येता उता हेर्ण धाले का थी है विष्णुदी पणी। येसको अर्था हो संपत्ती कमाये पची कसलाई क्ये आवसेक्ता चा तेता तीरा हेर्णों पर चा। र कहां बड़ी आवसेक्ता तिया लगानि गर्णी बानी बशाउन सके मात्र संपत्तिली सांति दिन चा। येसे पनी आपनों भणे को प्यत्मा गयको जती मात्र हो तेव पचाउन सक्नी जती मात्र बाकी कुने तरीकाले जहां बाता आहे को तेता ही फर्कने कर सा। ती देड़ धन्ना राजालाई पनी तेस्ताई वयकोठियों, उनले संपत्तिता कमाये तर जहान लगानी गर्नों परने हो तेता ध्यान देन सकेनन और अन्तता तेई धन्नाई असांधिको कार्ण बन्णपके। मनमा सांधि न मिले पसी तैपनी घुन्जकी भनेर उनी शिखार खेलना जंगल तिर लागे। अने किसिम का जनाबर मारे, निर्ग मारे, जरायव मारे, खरायव मारे। यसोता निर्दोस जनाबर मारे नूं पाबो वन्ने कुरा उनले था नवयको है न। तैपनी मानसिक बिशाइनी का कारण बुद्धी प्रष्ट भहरा, मन बुजाउन के लागे जनाबर को शिकारगर न पुगे का थिये। तर भहिदियो के बने उल्ट परे। जीव हत्ल्या का कारण असांत हुन पुगे, थब असांती बड़े उनको मनमा, रते असांती को कारण सहिनी घरुषिता छलिये, अनकंटा रथांती रपुगे। तिरखा लागे काले पानी खोजदे जादा पर कते योटा तलाव देखे रतेते लागे। जब उनी पानी खाना खायर तलाव को किनारम के बशे का थिये, नजी कई को रुख मा योटा सुगा आयर भन्न धाले। समसारमा रहे काती शुक भोगेर तेस्तरी गर्दैनो तत्त चिन्ता त जालोव पार कसो गरी। सुगाले उनी तरब येरी एस स्लोगलाई पटक पटक दोर्याय। राजा तेसको अर्था बुजन नसागेर थप असान्त बई। एकै सुगा पनि तेते हरायो उनी त्यसको समय चिन्ता को भार ही भोगेर दरबार थर्व फ़र्कीज। पत नी कुण सुन्दरीले चिन्ता को कार्न सोधीन तर उनले बतायना पतीको चिन्ता को कार्न बुद्न नसागेर राणी पनी चिन्ती दोन धालीन। आधिनिया दर्शक विन येस अध्याय को मटा मटी कथासार इने हुन इप्रसंगले हमिलाई निम्नानुशार का संदेश दिना खोजे को दिखिन चौ। पईलो संदेश तो यही हो कि संपत्य कमायर मात्र हुँदाई न तेसला सदुपयोग गर्नपनी जाननुपच अन्य था ते संपत्य ने चिन्ता को काण बनना पुख्षा। दोसरो संदेश की हो बने अत्यार इमसाले सान्ति दिन्धाईना। सान्ति भनने चीज कसायला मारे रहोई न बचायला मात्र मिलने कुरह। इस अध्यागो प्रसंग ले दियो को संदेश आमेला यहिने हो आधर निया दर्शक विन इने प्रसंगों को साथ है आजाला विदा चाहंचो विदा देनोस नमस्कार